हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का Solution Hub पर। आज हम पढ़ेंगे आपका जो Class 10th का English First Flight book का सेवन्थ चैप्टर है Glimpses of India, उसका third part tea from Assam. पहले दो पार्ट्स और उसके क्वेश्चन आंसर हम कर चुके हैं, ये हमारा थर्ड और लास्ट पार्ट है। तो इसमें Assam के अंदर जो टी प्लांटेशंस होते हैं उसके बारे में बात की जाएगी, लेकिन ये कुछ स्टोरी टाइप है, दो लड़के हैं उनकी स्टोरी है ये। तो कौन-कौन है दो लड़के? Pranjal, a youngster from Assam, is Rajveer's classmate at school in Delhi. यानी कि प्रांजल है एक लड़का जो कि Assam का है, लेकिन वो अपने दोस्त के साथ यानी कि राजवीर जो कि उसका क्लासमेट है उसके साथ दिल्ली में रहता है। Pranjal's father is the manager of a tea garden in Upper Assam. अब प्रांजल के जो पिताजी हैं वो Assam के अंदर, अपर Assam के अंदर टी गार्डन के यानी कि चाय के बागान के मैनेजर हैं। And Pranjal has invited, has invited Rajveer to visit his home during the summer vacation. और इस बार तो क्या हुआ, प्रांजल ने अपने दोस्त को राजवीर को, अ, समर वेकेशंस के दौरान, गर्मी की छुट्टियों के दौरान अपने दोस्त राजवीर को इनवाइट कर लिया कि आओ हमारे Assam में घूमने, मैं तुम्हें वहाँ घुमाऊँगा। तो ऐसी स्टोरी स्टार्ट होती है कि प्रांजल और राजवीर फिर कहाँ चलते हैं, उनकी छुट्टियाँ हो गई होती हैं और वो चलते हैं सीधा, अ, बस या ट्रेन की तरफ, ट्रेन की तरफ, ट्रेन के रास्ते से जाते हैं। तो ट्रेन के अंदर क्या-क्या सीन होते हैं अब वो हमारे सामने आएँगे। शुरुआत होती है चाय गरम गरम चाय, a vendor called out in a high pitched voice. अब एक वेंडर की, एक चाय बेचने वाले की आवाज़ आती है कि चाय गरम गरम चाय, और वो पूछता है, जैसे हम कभी भी ट्रेन में सफ़र करते हैं तो अक्सर वेंडर आते रहते हैं चाय वगैरह बेचने के लिए या कुछ गोलियाँ वगैरह, कुछ फ्रूट कोल्ड ड्रिंक वगैरह इस तरह से बेचने के लिए। He came up to their window and asked चाय साहब। अब वो जो वेंडर है वो उनकी विंडो पे आता है जहाँ पर ये दोनों दोस्त बैठे होते हैं और पूछता है चाय साहब की, साहब चाय लोगे? Give us two cups Pranjal said. तो प्रांजल कहता है कि दो कप दे दो भाई। They sip the steaming hot liquid, और वो उस गरम गरम चाय को फिर सिप करते हैं, पीते हैं। Almost everyone in their compartment was drinking tea too. अब उनके कंपार्टमेंट में, उनके डब्बे में जितने भी लोग वहाँ बैठे होते हैं लगभग लगभग सभी के सभी चाय पी रहे होते हैं। Do you know that over eighty crore cups of tea are drunk every day throughout the world, Rajveer said. तो राजवीर ये चीज़ देखकर बोलता है कि भाई तुम्हें पता है क्या कि लगभग अगर एक दिन की बात करें तो दुनिया में, पूरी दुनिया में एक दिन के अंदर अंदर लगभग अस्सी करोड़ कप चाय पी जाती है लोगों के द्वारा। Wow, explained Pranjal, that, uh, tea really is popular, is very popular. तो प्रांजल इस पर कुछ आश्चर्यचकित होकर अपने एक्सप्रेशन से देता है और बोलता है वे, और कहता है कि चाय तो मतलब बहुत पॉपुलर चीज़ है यार। और फिर आगे क्या होता है, the train pulled out of the station.
अब ट्रेन जो है अपने डेस्टिनेशन की तरफ चल पड़ती है। Pranjal buried his nose in his detective book again. अब यहाँ पर वर्ड आया बरिड his nose, तो ऐसा नहीं है कि अपनी नाक घुसा ली उसके अंदर। इसका मीनिंग यहाँ पर है कि प्रांजल जैसे ही ट्रेन चली तो प्रांजल अपनी पुस्तक पढ़ने में बिजी हो गया और कौन सी बुक पढ़ता है वो डिटेक्टिव बुक पढ़ने लग जाता है। Rajveer too was an ardent fan of detective stories. अब राजवीर जो है वो भी आर्डेंट फैन है, यानी कि एक कट्टर जोशीला फैन, फैन है डिटेक्टिव स्टोरीज का। But at the moment he was keener on looking at the beautiful scenery. लेकिन इस समय तो भैया उसे क्या पसंद आ रहा है, इस समय उसे जो बाहर की तरफ जो सीन बन रहा है, मतलब जो बाहर सीनरी उसे दिखाई दे रही है, यानी कि अलग सा वातावरण दिखाई दे रहा है हरे हरे पेड़ पौधे से, वो देखने के लिए वो चक, अ, कुछ उत्सुक है, काफ़ी ज़्यादा नींद है, काफ़ी ज़्यादा उसकी इच्छा हो रही है कि वो बाहर के मूवमेंट को ही देखे, इसलिए वो डिटेक्टिव स्टोरी नहीं पढ़ता। It was green green everywhere. Rajveer had never seen so much greenery before. और यहाँ पर बाहर बहुत ही बहुत ही हरियाली होती है पूरी, और राजवीर ने आज से पहले इतनी ज़्यादा हरियाली कभी नहीं देखी होती। Then the soft green paddy fields gave way to tea bushes. अब पैडी, पैडी का मीन क्या होता है? पैडी होता है चावल, चावल के जो खेत होते हैं उन्हें पैडी फील्ड्स बोलते हैं। तो जो हरियाली है वो पहले तो चावल के खेतों की होती है, धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते जाती है। तो ये टी बुशेस यानी कि चाय की जो, आगे चाय के प्लांटेशंस हैं, चाय के जो बागान है वो आने लग जाते हैं। फिर it was a magnificent view. अब ये क्या होता है, एक मैग्निफिसेंट, एक बहुत ही सुंदर व्यू होता है। Against the backdrop of densely wooded hills a sea of tea bushes stretched as far as the eye could see. तो आगे बात आती है कि जैसे जैसे डेंसली, डेंसली का मीनिंग होता है, एक तो डेंसली का मीनिंग होता है बेवकूफ़ी से यानी कि स्टूपिड मैनर में, और एक होता है काफ़ी ज़्यादा घना। तो यहाँ पर घने से मतलब आएगा कि जैसे जैसे वो ट्रेन आगे बढ़ती जाती है, आगे घने घने पहाड़ियाँ आती जाती हैं, घनी घनी जंगली पहाड़ियाँ आती जाती हैं, और जहाँ जितनी दूर तक देखते जाओ, बस जितनी दूर तक आंख देख पाती है उतनी दूर तक हमें क्या दिखाई देते हैं, टी के प्लांटेशंस, टी के बुशेस ही दिखाई देते हैं वहाँ पर अपनी स्ट्रेचिंग करते हुए यानी कि लहराते हुए। Dwarfing the tiny tree plants were tall, sturdy shade trees, and amidst the orderly rows of bushes busily moved doll, uh, doll-like figures. अब बात आती है कि वहाँ पर जितने भी प्लांट्स होते हैं वो सारे कैसे होते हैं, ड्वार्फिंग। ड्वार्फिंग यानी कि बोने प्लांट्स होते हैं, यानी कि छोटे प्लांट्स होते हैं, ठीक है। और सारे के सारे क्या है, स्टडी। स्टडी का मीनिंग क्या होते हैं, मजबूत या तगड़े होते हैं, कि इनकी तगड़ी शेड होती है ट्रीज़ की, यानी कि काफ़ी ज़्यादा डार्कनेस सी शेड होती है, डार्क ग्रीन से होते हैं। और लगभग इन ट्रीज़ के बीच में या इन प्लांट्स के बीच में एमिडेस्ट यानी कि बीच में orderly row of bushes busily move doll like figures. इन सभी प्लांट्स के बीच में लगभग ऑर्डर के ऑर्डर में यानी कि लाइन वाइजली ही कुछ रोज बनी हुई हैं, जिनमें उन बुशेस के उन पहाड़ियों, सॉरी पहाड़ी नहीं, उन प्लांट्स के बीच में काफ़ी डोल लाइक फिगर्स हैं, यानी कि काफ़ी सारी औरतें खड़ी हैं या लड़कियाँ खड़ी हैं जिनकी फिगर कैसी है, डोल लाइक है, यानी कि वो डोल की तरह लग रही हैं क्योंकि उनके सिर पर कैप पहनी हुई है और बैक पर टोकरी बाँध रखी है उन्होंने पीठ पर, जिसमें कि वो टी प्लांटेशंस के थ्रू टी की जो प्लांट्स हैं उनको इकट्ठा कर रही हैं, जितने भी उनके टी काट रही हैं उनको, या कह सकते हैं कि हम टी इकट्ठा कर रही हैं। तो जो डोल लाइक फिगर्स हैं वो वहाँ पर टी इकट्ठा कर रही हैं उस प्लांट्स के बीच में खड़े होकर। अब आगे क्या आता है, in the distance was an ugly building with smoke billowing out of tall chimneys. और कुछ ही दूरी पर आगे जाने पर क्या होता है, अगली बिल्डिंग्स, यानी कि एक अगली बिल्डिंग है जिसमें से स्मोक बिलोइंग, यानी कि जो चिमनी है बड़ी सारी उसमें से धुआँ बाहर की तरफ उठता हुआ दिख रहा है। आगे आता है, hey a tree a tea garden, Rajveer cried excitedly. ये चीज़ देखकर राजवीर बोलता है कि अरे देखो एक टी गार्डन आ गया है। Pranjal who had been born and brought up on a plantation didn't share Rajveer's excitement. अब प्रांजल तो जो होता है भाई वो तो यहीं पर पैदा हुआ है, यहीं पर बड़ा हुआ है, वो प्लांट्स के बीच में, प्लांटेशंस के बीच में ही रहा है, तो वो राजवीर की एक्साइटमेंट में शामिल नहीं होता है और मतलब अपनी ही धुन में किताब पढ़ता रहता है बस, उसे इतनी एक्साइटमेंट नहीं होती। On oh this is a tea country tea country now, he said. Assam has the largest concentration of plantations in the world. You will see enough gardens to last you a lifetime. तो आगे बात आती है, आगे अब जवाब देता है प्रांजल कि तुम देखोगे कि ये एक टी कंट्री है, यानी कि यहाँ पर चाय काफ़ी ज़्यादा उगाई जाती है। Assam जो है वो चाय के लिए, चाय के प्लांटेशंस के लिए बहुत ही बड़ी जगह है, यानी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय प्लांटे चाय के प्लांटेशंस हैं यहाँ पर, बहुत ही बड़ा कंसंट्रेशन है। You will see enough gardens to last you a lifetime, और तुम्हें लगभग बहुत ही ज़्यादा गार्डन्स चाय के यहाँ पर देखने को मिलेंगे। I been reading as much as I could about tea, Rajveer said. तो राजवीर कहता है कि जितना हो सकता है मैं चाय के बारे में पढ़ रहा हूँ, चाय के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहा हूँ। No one really knows who discovered tea but there are many legends. अब आगे राजवीर बोलता है कि किसी को पता तो नहीं है कि चाय की शुरुआत कैसे हुई थी, डिस्कवर डिस्कवरेशन कैसे हुआ था चाय का, लेकिन इसके बारे में काफ़ी लेजेंड्स हैं, काफ़ी सारी कहानियाँ हैं। आगे बोलते हैं हमारे भाई साहब, जो प्रांजल भाई साहब है, वो कहते हैं कि किस तरह की कहानी है भाई। So well there is one about the Chinese emperor who always boiled water before drinking it. तो पहली स्टोरी आती है, पहली स्टोरी में क्या बताता है राजवीर कि एक चाइनीज़ एम्परर होता है, एक चाइनीज़ तानाशाह होता है, जो कि हमेशा अपना पानी पीने से पहले उसे उबाल कर पीता है, यानी कि उबालता है। One day a few leaves of figs burn burning under the pot fell into the water giving it a delicious flavour. तब एक दिन क्या होता है, जब वो पानी उबाल रहा होता है तो उस उबलते हुए पानी के अंदर कुछ ट्विग्स, कुछ टहनियाँ गिर जाती हैं, जिससे कि उसका जो फ्लेवर है पानी का वो कुछ डिफरेंट सा डिलीशियस सा बन जाता है। It is said they were tea leaves, और अब ऐसा कहा जाता है कि वो जो गिरी थी उसके अंदर टहनियाँ वो टी लीव्स ही थी। इस तरह से चाय पीने की शुरुआत हुई। Tell me another scoffed Pranjal. तो प्रांजल उसको मतलब ताना मारते हुए कहता है कि यार कुछ और बताओ, ये तो मज़ेदार नहीं है भाई। We have an Indian legend too. तो अब राजवीर कहता है कि यार हमारी इंडियन कहानी भी तो है एक, बोधि धर्मा। अब बोधि धर्मा एक पर्सन का नाम है, एन एंशिएंट बुद्धिस्ट एस्टिक, एक मतलब बौद्ध धर्म के या बुद्ध थे, एक बहुत ही महान बुद्ध थे Bodhidharma. Cut off his eyelids because he felt sleepy during meditation. तो जब वो मतलब ध्यान मगन होकर बैठते थे तब उनकी आंखों की वजह से, आईलिड्स की वजह से उन्हें नींद आने लग जाती थी, वो स्लीपी स्लीपी फील करते थे, इसलिए उन्होंने अपनी आईलिड्स काट दी, अपनी पलकें जो हैं वो काट दी। Ten tea plants grew out of the eyelids. और वो जो आईलिड्स हैं उन्हें कहाँ जब टी प्लांटेशंस की गई तो वहाँ पर लगभग दस टी प्लांट्स के अंदर वो आईलिड्स को डाला गया। The leaves of this plants when put in hot water are and drunk banished sleep. और जब इन लीव्स को फिर प्लांट्स के थ्रू मतलब ये जो लीव्स इकट्ठा हुई, उगी, उसके बाद उन्हें तोड़ा गया, फिर जब गर्म पानी में उबाला गया इनको और उसके बाद पिया गया, तो उससे क्या होता था, स्लीप यानी कि नींद जो है वो बैनिश हो जाती थी, दूर भाग जाती थी। तो नींद को ख़त्म करने के लिए आईलिड्स को काट कर जब डाला गया टी प्लांटेशंस के अंदर, इस तरह की कहानी हमें दूसरी बताई गई है जो किसकी है, बोधि धर्मा की है। उसके बाद क्या होता है, tea was first drunk in China Rajveer said. तब राजवीर बोलता है कि चाय को जो पहली बार पिया गया था वो चाइना में पिया गया था। As far back as twenty seven hundred B C, before Christ सत्ताईस सौ साल पहले, यानी कि बिफोर क्राइस्ट के भी सत्ताईस सौ साल पहले चाय को पिया गया था। In fact words such as tea, chai and chini are from Chinese. और जैसे कि ये वर्ड्स हैं टी, चाय, चीनी, ये सभी वर्ड्स भी कहाँ से लिए गए हैं, चाइना से लिए गए हैं, चाइनीज़ हैं। Tea came to Europe only in the sixteen century and was drunk more as medicine than as beverage. और जो चाय है, टी जो है, वो यूरोप में कब, सोलहवीं सदी में आई थी, सिक्सटीन सेंचुरी में। और तब जब ये पी जाती थी लो, तो लोग इसे मेडिसिन की तरह, दवाई की तरह पीते थे, ना कि बेवरेज की तरह, जैसे कि हम आजकल आम पीते हैं कि यार सिर दुख रहा है तो भी चाय बना दो, मतलब टाइम पास नहीं हो रहा तो चाय पी लो, कोई आया है तो चाय पी लो, यार सारे इकट्ठे बैठे हैं चाय तो बना लो, ऐसे करके मतलब बेवरेज के रूप में रेगुलरली नहीं पी जाती थी, सिर्फ मेडिसिन के रूप में पी जाती थी। The train clattered into Mariani junction. अब ट्रेन कहाँ पर पहुँचती है, मरियानी जंक्शन पर पहुँचती है। The boys collected their luggage and push their way to crowded platform. अब वो दोनों लड़के प्रांजल और राजवीर जो है वो अपना लगेज उठाते हैं, इकट्ठा करते हैं और फिर उस भीड़ भाड़ वाले प्लेटफॉर्म से बाहर की तरफ निकलते हैं। Pranjal's parents were waiting for them. अब प्रांजल के जो पेरेंट्स हैं वो वहाँ पर वेट कर रहे थे उन दोनों का कि यार हमारा बच्चा आ रहा है, चलो ले आते हैं। Soon they were driving towards Dhekiabari. और उसके बाद वो किस तरफ निकल जाते हैं, धेकिया बारी की तरफ अपनी ड्राइविंग शुरू कर लेते हैं। The tea garden managed by Pranjal's father. और ये धेकिया बारी क्या है, एक टी गार्डन है जो कि प्रांजल के फादर मैनेज करते हैं, यानी कि जहाँ के मैनेजर हैं ये। An hour later the car veered sharply off the main road. अब लगभग एक घंटे के आसपास ही समय बीता होगा कि हमारी जो कार है वो वियर्ड शार्पली, वियर्ड शार्पली का मतलब होता है अचानक से मोड़ लेना, मोड़ लेना। तो मेन रोड से अचानक से नीचे की तरफ उतारी जाती है। They cross the cattle bridge and enter Dhekiabari tea estate. और तब क्या करते हैं, वो एक कैटल ब्रिज क्रॉस करते हैं। कैटल ब्रिज क्या होता है, आप ध्यान से सुनिएगा। जैसे कोई नहर जा रही है तो नहर के एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए जो हम पुल बनाते हैं उसे कैटल ब्रिज कहा जाता है, जो किसी कार, बाइक या फिर पैदल जाने वाले या फिर गायें, भेड़, बकरियों को इधर से उधर ले जाने के लिए, नहर पार करवाने के लिए बनाया जाता है। तो मेन इसको कैटल ब्रिज कहा जाता है। तो वो कैटल ब्रिज को क्रॉस करते हुए धेकियाबारी टी एस्टेट में, टी प्लांटेशंस में पहुंचते हैं। On both sides of the gravel road were acre upon acre of tea bushes, all nearly pruned to the same height. अब जो ग्रेवल रोड है, ग्रेवल रोड यानी कि गांव में जो कच्ची रोड होती है उसे ग्रेवल रोड कहा जाता है। कि जो कच्ची रोड है उसके दोनों साइड क्या है, एकड़ एकड़ तक यानी कि दूर दूर तक क्या है, सब टी बुशेस हैं, सभी टी के प्लांटेशंस हैं और लगभग सभी सेम हाइट के ही फ्रंट हैं, यानी कि बराबर हाइट में काट कर रखे गए हैं। जैसे आपने कोई टेबल देखी होगी, वो ऊपर से प्लेन चौरस होती है, उसे शेप दी जाती है। उसी तरह ये जो टी प्लांट्स हैं इन्हें भी इस तरह से बराबर बराबर काटा गया है कि एक सी शेप इनकी दिखाई दे। Groups of tea pluckers with bamboo baskets on their backs wearing plastic aprons were plucking the newly sprouted leaves. अब वहाँ पर क्या होता है, टी प्लकर्स यानी कि टी की जो पत्तियाँ काटते हैं, छांटते हैं, छटाई करते हैं उनकी, वो लोग वहाँ पर ग्रुप में खड़े हैं। बम्बू बास्केट यानी कि उनके कंधों पर या पीठ पर एक टोकरी टंगी हुई है। वियरिंग प्लास्टिक एप्रन्स, एप्रन्स क्या होता है आप ध्यान दीजिए, जब किचन में हम खाना बनाते हैं तो खाना बनाते समय हम कपड़ों के ऊपर एक और कपड़ा सा पहनते हैं या ढीला सा कुछ वस्त्र पहनते हैं ताकि हमारे जो खुद के कपड़े हैं वो गंदे ना हो। तो वो मतलब फ्रंट साइड में पहने जा पहने जाने वाला जो कपड़ा होता है कपड़ों के ऊपर, उसे एप्रन कहते हैं, जिससे कि हम अपने कपड़ों को गंदे होने से बचा सकें। तो वो प्लास्टिक के एप्रन सभी ने पहने हुए हैं और वो क्या है, न्यूली स्प्राउटेड लीव्स यानी कि ताज़ी ताज़ी नई नई घनी घनी जो पत्तियां आई हैं चाय की, टी की, उसे प्लक कर रहे हैं, उसे तोड़ रहे हैं।
Pranjal's father slowed down to allow a tractor pulling a trailer load of tea leaves to pass. अब प्रांजल के पिताजी अपनी गाड़ी को कुछ स्लो कर लेते हैं ताकि उसके सामने से जो ट्रैक्टर आ रहा है उसे पास करने दिया जाए, उसे निकलने दिया जाए साथ ही से, क्योंकि गांव की गलियां कुछ ज़्यादा चौड़ी नहीं होती हैं, पतली पतली सी होती हैं और कच्ची भी होती हैं। तो वो थोड़ा रास्ता दे देते हैं प्रांजल के पिताजी कि हाँ भाई ट्रैक्टर वाले भाई तुम निकाल लो अपना ट्रैक्टर। और उस ट्रैक्टर की ट्रॉली में क्या होते हैं, टी लीव्स भरा होता है और उसे पास करने के लिए फिर वो जगह दे देते हैं। This is the second flush of sprouting period, isn't it Mister Barua? तो अब मिस्टर बैरुआ, राजवीर ये बात कहता है कि मिस्टर बैरुआ, मिस्टर बैरुआ अब कौन है? प्रांजल के पिताजी हुए, क्योंकि गाड़ी में तीन ही लोग थे, राजवीर, प्रांजल और थर्ड पर्सन का नाम आया मिस्टर बैरुआ, तो वो प्रांजल के पिताजी ही होंगे। तो राजवीर ये पूछता है कि ये तो सेकंड फ्लश है ना, स्प्राउटिंग पीरियड है ना, मतलब कि ये दूसरा चरण है ना इस चीज़ का। अब यहाँ पर सेकंड फ्लश या स्प्राउटिंग पीरियड से क्या मतलब है, आपको एक बेसिक सा एग्जांपल देता हूँ आपकी क्लासरूम का, कि क्लासरूम में जैसे आपके एग्जाम्स होते हैं एक एनुअल सेशन में, जैसे फर्स्ट टर्म हुआ, फिर सेकंड टर्म होंगे और फिर थर्ड टर्म या फिर हाफ ईयरली, फिर एनुअल एग्ज़ाम होंगे। तो ये सभी जो एग्ज़ाम होते हैं ये टर्मिनली चलते हैं, आप इसे फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म कहते हैं। उसी तरह जब पौधों की कटाई की जाती है, फसल की कटाई की जाती है, तो उसे फ्लश सीजन या स्प्राउटिंग पीरियड कहा जाता है कि जब सेकंड बार काटेंगे तो सेकंड फ्लश, थर्ड बार काटेंगे तो थर्ड फ्लश, और इसे क्या कहते हैं हम, स्प्राउटिंग पीरियड कहते हैं। तो राजवीर ये बात किससे पूछता है, मिस्टर बरुआ जो कि प्रांजल के पिताजी हैं, उनसे पूछता है। और आगे क्या बोलते हैं फिर, it last from May to July and yields the best tea, कि ये सीज़न स्प्राउटिंग सीज़न कब तक रहता है, मई से लेकर जुलाई तक रहता है, और इसमें जो मतलब साल भर की बेस्ट चाय है वो प्रोड्यूस की जाती है, यील्ड की जाती है। You seem to have done your homework before coming, Pranjal's father said in a surprise. तो प्रांजल के जो पिताजी हैं वो एकदम से अचानक से आ, मतलब सरप्राइज होकर बोलते हैं कि लगता है बच्चे तुम ज़्यादा इसके बारे में खोजबीन करके आए हो, अपना काम कुम बढ़िया करके आए हो इसके बारे में। Yes mister Barua, Rajveer admitted. तो राजवीर बोलता है कि हाँ मिस्टर बरुआ, मैं इसके बारे में पूरी खोजबीन करके आया हूँ, but I hope learn much more while I am here. लेकिन मैं ये आशा करता हूँ कि जितना समय मैं यहाँ रहूँगा इसके बारे में और ज़्यादा जान सकूँगा, जितना पहले जान चुका हूँ उससे भी ज़्यादा जान सकूँगा। तो इसी के साथ हमारा जो ये चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है, तीनों पार्ट्स। थर्ड पार्ट के क्वेश्चन आंसर नहीं है तो एडिशनल क्वेश्चन आंसर जैसे टाइम मिलेगा वैसे इसकी वीडियो बना दी जाएगी और चैनल पर अपडेट कर दी जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में एक्सप्लेनेशन के साथ। Thank you.